जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित होके, जो कि क्या है, छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर, सूबेदार, दरोगा, पुलिस वाले बाबू, मतलब कि उस पे समर्पित होके बिल्कुल जो है आप अपने उद्देश्य के प्रति क्या है आगे बढ़ रहे हैं और अपना एक युद्ध स्तर पर तैयारी भी कर रहे हैं। और ये दिख रहा है छत्तीसगढ़ के आसपास के क्षेत्र में सभी जगह से जो है रिपोर्ट्स आती हैं कि बच्चे जो हैं ग्राउंड जाते हैं और जो है पढ़ाई का अध्ययन स्तर भी बेहतर तरीके से बनाए हैं। और बहुत सारे बच्चे तो पढ़ते पढ़ते ही कमेंट बॉक्स में ही आंसर दे देते हैं कि मैं अगर पूछ देता हूं तो। ये ही भावना के साथ, इसी, इसी उत्साह के साथ और इसी उमंग के साथ जो है अपनी निरंतरता बिल्कुल जारी रखिए। और जो ये 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के का जो सेगमेंट है छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम जो चलाया जा रहा है Competition Community के द्वारा, तो उसे प्रॉपर फॉलो करिए, क्योंकि इसके बाद आप लोग को छत्तीसगढ़ का प्रॉपर मिलेगा सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज आपको सेशन, उसके बाद आपको रीजनिंग, मैथ्स, साइंस तो चल ही रहा है, तो सारा पोर्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगा। मतलब 90 से 100 वीडियोस होंगे गाइज इसमें, मतलब इसमें आप लोगों का सारा पोर्शन कवर करा के एक जो है बंच फॉर्मेट में आप लोग को दे दिया जाएगा, ताकि आप इसकी निरंतरता और इसकी तैयारी बेहतर तरीके से करते रहें। क्लियर है, मेरी बातें समझ में आ रही है? तो आइए सबसे पहले एक शुभ विचार पे चर्चा करते हैं, देन उसके बाद हम अपना सत्र प्रारंभ करेंगे। तो स्वामी विवेकानंद जी के बारे में ही क्या ही बखान करूं, चलो आइए बखान कर ही दूं। अगर अध्ययन के दृष्टिकोण से या अपने लक्ष्य की प्राप्ति के दृष्टिकोण से या अपने ज्ञानार्जन के परिप्रेक्ष्य में अगर आप इनकी जीवनी पढ़ते हैं, इनकी बायोग्राफी पढ़ते हैं, तो याद रखिएगा साथियों, आपको अनुशासित होने से कोई नहीं रोक सकता। मतलब ये वो महान व्यक्तित्व हैं, महान व्यक्ति हैं जो कि आपका एक समय में इंडिविजुअल, जब किसी भी प्रकार का देखा जाता था कि जो है साधनों का अभाव था, परिवहन का अभाव था, मतलब ऐसा नहीं कि नहीं था, लेकिन अभाव में भी इन्होंने जो है आपका क्या किया है, देश का और आपका हमारे मतलब वैदिक सभ्यता का प्रतिनिधित्व किया है। ठीक है, आधुनिक भारत के इतिहास में इसे बेहतर तरीके से आप पढ़ेंगे, लेकिन ये पर्सनालिटी के बारे में क्या ही बखान करूं, जरूर पढ़िएगा इनकी मतलब आपका बायोग्राफी को, मतलब इसकी इनकी जीवनी को जरूर पढ़िएगा। तो आइए देखें ये कहते क्या है, इनका अनुभव क्या कहता है। संभव की सीमा जानने का एक ही तरीका है, ये पकड़ के चलना है, बहुत गहरी बात है ना। संभव की सीमा जानने का एक ही तरीका है, असंभव से भी आगे निकल जाना। मतलब साथियों कि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का मेजरमेंट हो गया है और छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का प्रीलिम्स का डेट आने वाला है, तो ये संभव है कि आप पोस्ट लेंगे।
लेकिन ये कह रहे हैं कि इस बीच का जो समय है, इस बीच का जो आपका नाजुक समय है, जब आप तैयारी करेंगे, आप बेहतर तरीके से अपना आकलन करेंगे, टेस्ट देंगे, फिर उसके बाद आपका रिवीजन करेंगे सारे सब्जेक्ट का, तो उस समय असंभव को ना दूर दूर तक के छक्के छुड़ा दीजिए, ये कहना चाह रहे हैं। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आ रही होगी और इनके अनुभव को आपने जरूर समझा होगा। क्लियर? तो आइए अब अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो विश्व भूगोल हमारा सत्र है आज का। आज से हम विश्व भूगोल पढ़ने वाले हैं और विश्व भूगोल में जो है आपका लगभग पांच प्रश्न पूछे गए थे पिछली बार प्रीलिम्स में, ठीक है। तो इसका लोड काफी है। और याद रखना है साथियों कि विश्व भूगोल में दो पार्ट में हम कवर करेंगे, एक ब्रह्मांड और साथ में जो है आपका सौर मंडल और अन्य तथ्यों को भी अन्य तथ्यों को भी बेहतर तरीके से पढ़ेंगे। लेकिन याद रखना है कि जहां जहां से क्वेश्चंस रखे गए हैं वो अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्लियर? मतलब कि उसे याद रखना अनिवार्य है विश्व भूगोल के परिप्रेक्ष्य से। क्लियर? तो आइए आज से ब्रह्मांड पढ़ते हैं। क्या है भाई ब्रह्मांड? हम ब्रह्मास्मि सुने हो कि नहीं सुने हो? ठीक है, तो ये वर्ड का उपयोग करना उचित नहीं है। मतलब ब्रह्मांड पढ़ रहे हो तो क्या है जी, ब्रह्मांड का क्या करो, आपका दृश्यम बनाओ, उसका विजुलाइज करो उसको, ठीक है। और सूर्य है, साथ में जो है बहुत सारे ग्रह है, ग्रह के साथ आकाश गंगा है, आकाश गंगा और आकाश गंगाओं के साथ कहीं ना कहीं मिली हुई है। तो ये सब सारी चीजें क्या है, ब्रह्मांड है और उसके तथ्य हैं। ग्रह के बारे में पढ़ेंगे, सूर्य के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद क्या है आपका, अरे पुच्छल तारे हो गए। पुच्छल तारे मतलब आपका जो आपका दिखते हैं ना, मतलब उड़ते हुए। उसके बाद जो है आपका हम क्या पढ़ेंगे, मृत तारे, मृत तारे मतलब सुपरनोवा के बारे में पढ़ेंगे। तो ये सब सारी चीजें क्वेश्चंस आप लोग को देखने को मिलेंगे। तो आइए पहले प्रश्न की ओर बढ़े। ओ हो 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 आइए। बिग बैंग सिद्धांत निम्नलिखित में निम्नलिखित के उद्भव से उद्भव की व्याख्या करता है। ओके ठीक है, मतलब कि एक्सप्लेन करो कि क्या है, किसका एक्सप्लेनेशन करता है, एक्सप्लेन किसको करता है, बिग बैंग सिद्धांत। क्या है भाई बिग बैंग सिद्धांत, क्या बोलेंगे इसको हिंदी में, बिग बैंग सिद्धांत या आपका महाविस्फोट का सिद्धांत। ठीक है साथियों, बात ऐसी है 1927 की दशक की कि जॉर्ज लेमेंतेरे नाम के एक वैज्ञानिक ने जो है आपका एक सिद्धांत प्रतिपादित किया जो कि था आपका बिग बैंग सिद्धांत। ऑप्शन देख लेते हैं आइए। स्तनधारी जीव के लिए, हिमयुग के लिए, ब्रह्मांड के लिए, महासागर के। तो किसके लिए किया था? तो ब्रह्मांड के लिए किया था आपका बिग बैंग सिद्धांत। अब क्या है भाई ये, दरअसल बात अगर डिटेलिंग में ना जाए और शॉर्ट फॉर्म में इसे समझ लें तो कितना अच्छा होगा, ये याद हो जाएगा। देखो भाई, हुआ ये था कि एक नाभिक था बोलते थे और इसमें जो है विस्फोट हुआ और विस्फोट होने के साथ जो है बहुत सारे ये भागों में विभक्त हो गया और इसी से जो है आपका आकाशगंगा का निर्माण हो गया और ये बहुत सारी आकाशगंगाओं पे जो है परिवर्तित हो गया, मतलब छोटे छोटे टुकड़े में जो है हमारे आपके विभक्त हो गया, है ना। इसमें सूर्य भी है, इसमें तारे भी है, इसमें ग्रह भी है, इसमें उल्कापिंड भी है, सारी चीजें इसमें सम्मिलित हो गई। ये कहना चाह रहे हैं कि छोटा सा नाभिक था, वो विस्फोट हुआ और विस्फोट होने के पश्चात हमारी आकाशगंगा और बाकी आकाशगंगाओं का निर्माण हो गया। अब हमारी आकाशगंगा या मिल्की वे या मंदाकिनी, इसका भी निर्माण इसी वजह से हुआ है। क्लियर है? तो ये वाला प्रश्न हमें याद रखना है कि ब्रह्मांड से संबंधित है बिग बैंग सिद्धांत और इसका प्रतिपादन किसने किया है, तो जॉर्ज लेमेंतेरे ने किया है 1927 के आसपास। ठीक है, आगे बढ़े, आइए। आकाशगंगा मिल्की वे वर्गीकृत की गई है। ठीक है भाई, आओ देख ले। ऑप्शन है सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में, ठीक है, विद्युत गैलेक्सी के रूप में, अनियमित गैलेक्सी के रूप में, गोलाकार गैलेक्सी के रूप में। बात ऐसा है साथियों कि ये पूछना चाह रहा है प्रश्न कि आकाशगंगा किस प्रकार से दिखाई देती है या प्रतीत होती है जब हम दूरबीन से उसे देखते हैं, मतलब दूरबीन से देखते हैं, ऐसे बता रहा हूँ ना भाई, दूरबीन से देखते हैं, ठीक है। और मत समझ लेना, सावन का महीना चल रहा है, बहुत सारे लोग दिमाग लगाने जाएंगे, क्षमा चाहूंगा भाई। तो आपका आकाशगंगा किस प्रकार से प्रतीत होता है, तो किस प्रकार से प्रतीत होता है आपका सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में आपका दिखाई देता है। क्लियर है? मतलब दूरबीन से अगर देखा जाए इन्हें तो आपका कैसे दिखाई देगा, सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में ये प्रतीत होता है, दिखता होता है। इससे इस प्रकार से शब्दों का प्रयोग करेगा। ठीक है, आगे बढ़े, आइए। अगला है तारे का रंग सूचक है। आहा, प्रश्न बहुत ही पेचीदा है। तारे का रंग सूचक है, देख लेते हैं भाई। सूर्य से दूरी का, उसकी ज्योति का, उसकी पृथ्वी से दूरी का, उसके ताप का। तो साथियों ये पूछना चाह रहा है प्रश्न कि तारा जो है वो चमकीला दिखाई क्यों देता है। प्रश्न में भी दिख रहा है कि ये जो है प्रश्न, सर ये ऐसा कैसे हो सकता है? तो भाई प्रतियोगी परीक्षाओं में व्यापम का क्वेश्चन है, व्यापम पूछा हुआ है, वनडे एग्जाम में पूछा गया है इसे। तो ये कहना चाह रहा है तारा चमकता क्यों है, क्यों चमकीला दिखाई देता है। तो याद रखिएगा साथियों, सबसे पहली बात कि चारा तारा जो है वो स्वयं से प्रकाशित होता है। अब बोलोगे सर सूर्य के प्रकाश से प्रतीत होता है तारा, ऐसा नहीं है। आपका नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन की वजह से जो है, हीलियम हाइड्रोजन की वजह से तारा जो है क्या होता है आपका विखंडित होता है, चमकता है, सॉरी विखंडित नहीं होता है, चमकता हुआ दिखाई देता है और वो उसकी ताप की वजह से होता है, क्योंकि सूर्य भी क्या है, एक तारा है। और पृथ्वी के सबसे करीब का तारा अगर पूछेगा प्रश्न तो याद रखिएगा कौन है, हमारे आदरणीय सम्माननीय सूर्य देवता जी, मतलब सूर्य जी। क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़े, आइए।
अगला प्रश्न है, हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है, बनाओ। साथियों दरअसल बात ऐसी है कि प्रश्न पूछना चाहता है कि हमारी आकाश गंगा में सूर्य भी जो है एक तारा है, ठीक है, जो बहुत सारे ग्रहों को अपनी क्या देता है, ताप प्रदान करता है। जिसमें वायुमंडल होता है वो चमकता है, मतलब सॉरी, जिसमें वायुमंडल होता है वो गर्म रहता है और जिसमें वायुमंडल नहीं रहता है वो आपका नहीं गर्म होता है। इसके बारे में आगे क्लियर करेंगे। लेकिन अगर कहेगा कि हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा को करने में सूर्य को कितना समय लगता है, तो 25 करोड़ वर्ष लगता है। और इसे ही क्या कहा जाता है, ब्रह्मांड वर्ष। क्या कहा जाता है, ब्रह्मांड वर्ष कहा जाता है। जब पृथ्वी, पृथ्वी सॉरी आपका सूर्य जो है वो पूरी आकाश गंगा की परिक्रमा करता है। क्लियर है, ब्रह्मांड वर्ष कहा जाता है। तो सूर्य भी जो है हमारी आकाश गंगा का दूध, मतलब आपका क्या बोलते हैं उसको, हमारी आकाश गंगा मिल्की वे का जो है भ्रमण करता है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए साथियों। क्लियर है, कितना समय लगता है सूर्य को, 25 करोड़ वर्ष, इसे ही ब्रह्मांड वर्ष भी कहा जाता है। क्लियर, आइए साथियों, सुपरनोवा क्या है? एक ग्रहिका है, एक ब्लैक होल है, एक पुच्छल तारा है, या आपका एक मृतप्राय तारा है। तो आइए साथियों, एक मृतप्राय तारा जो है आपका क्या है, आपका सुपरनोवा। जब तारा मृत अवस्था में पहुंच जाता है, मतलब कि तारा जो है समाप्त होने की कगार में आ जाता है, तो उसे ही कहा जाता है आपका सुपरनोवा। क्लियर है, आगे बढ़े, आइए। अगला है ब्लैक होल। आओ देखो भाई ब्लैक होल को, ब्लैक होल था ना ऑप्शन पीछे में, देखो ब्लैक होल, यहां से फोकस थोड़ा ठीक लगता है भैया ना। तो ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक पिंड है जो किसी भी प्रकार की विकिरण, ठीक है, मतलब रेडिएशन को बाहर नहीं आने देता। इस गुण का कारण है इसका क्या, बहुत छोटा आकार, बहुत बड़ा आकार, बहुत उच्च घनत्व, बहुत अल्प घनत्व, मतलब कि इसका होगा आंसर। और आओ बताता हूं ब्लैक होल क्या है। एक ऐसी वस्तु जो है आपका, एक ऐसी चीज जो ब्रह्मांड में घूम रही है और उसका घनत्व इतना है कि वो किसी भी चीज को अपने करीब खींच सकता है। तो ब्लैक होल जो है ना, उसका घनत्व बहुत ही ज्यादा है, मतलब कि अगर पृथ्वी से वो गुजर जाए ना तो पृथ्वी को भी छिद्र करते हुए आगे बढ़ जाएगा, इतना उसका घनत्व है, मतलब इतना उसका भार है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए।
प्रकाश वर्ष इकाई है, ये साथियों आप लोगों के लिए प्रश्न है और पिछले प्रीलिम्स में ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिला है। क्लियर? तो याद रखना है, इसका आंसर आप लोगों को देना है। ठीक है, मैं बता दे रहा हूं, ऐसा तो नहीं है नहीं बताऊंगा, इसमें दिया हुआ है। ठीक है, तो मैं ऑप्शन नहीं देखा था, तो ये बताना है आप लोगों को प्रकाश वर्ष का मतलब क्या होता है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है इसका। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। किस वैज्ञानिक ने पहली बार कहा था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु नहीं है? तो याद रखिएगा आपका निकोलस कॉपरनिकस। निकोलस कॉपरनिकस ने क्या कहा था कि पृथ्वी जो है वो पूरे आकाशगंगा का केंद्र नहीं है और ये जो है सूर्य की सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। क्लियर है? किसने कहा था? निकोलस कॉपरनिकस ने। याद रखना है, सीधा सीधा क्वेश्चंस पूछते हैं। क्लियर? आइए साथियों अगला प्रश्न में चलें, मतलब अगले प्रश्न में आते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म नहीं है? ओके, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, बिल्कुल सही। अब ग्रह से प्रश्न देखने मिलेंगे ना आप लोग को। सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध सही है। सौर मंडल का सर्वाधिक चमकीला ग्रह शुक्र है, सही है। और आपका सौर मंडल का मंदगत गति वाला ग्रह मंगल नहीं है, मंदगत ग्रह ही नहीं है, ये होगा यूरेनस होगा, आगे मैं बताऊंगा। तो ये वाला आंसर जो है आपका गलत होगा। ठीक है, दरअसल जो आपका मंगल ग्रह है, मंगल ग्रह जो है ना साथियों, वो पृथ्वी के ही जो है समान अक्ष पे ही जो है समानता उसके समान है, उसके समान ही उतने ध्रुव में झुका हुआ है, साढ़े तेईस डिग्री में झुका हुआ है और वैसे ही अक्ष पे है। इसीलिए तो कहते हैं ना मंगल ग्रह में जो है जीवन संभव है, ऐसा जानते हैं आप लोग। ठीक, नहीं जानते तो बता दूं कि वैज्ञानिक चाह रहे हैं कि वहां भी घर बनाए। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। आइए देख लें किस वजह से होती है। तो आयनन द्वारा नहीं, नाभिकीय संलयन द्वारा ही जो है आपका सूर्य में जो है ऊर्जा उत्पन्न होती है। दरअसल जो है हाइड्रोजन जो है वो नाभिकीय संलयन की वजह से जो है आपका हीलियम में परिवर्तित होता है और आपका क्या बनता है, ऊर्जा बनता है। ठीक है, आगे बढ़ें। आइए साथियों, सूर्य ग्रहण कब होता है भाई? सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी ग्रहण मतलब क्या होगा कि सूर्य जब चंद्रमा में पृथ्वी के बीच आता है, पृथ्वी जब सूर्य और चंद्रमा के बीच आती है, चंद्रमा जब सूर्य व पृथ्वी के बीच में आता है, ये होगा इसका आंसर। मैं बताया ना, चंद्रमा जब आपका ये रहे सूर्य महोदय ऐसे बना देते हैं, ठीक है, और आपका ये हो गए, क्या हो गया आपके चंद्रमा जी, और आपका ये हो गई पृथ्वी।
ठीक है, तो जब इसके बीच में आ जाता है तो क्या होता है आपका सूर्य ग्रहण। ठीक है, हमारे यहाँ क्या मान्यता है सूर्य ग्रहण में, बताइएगा कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? ठीक है, अप्रॉक्स 151 मिलियन किलोमीटर्स, बट यहाँ जो है सबसे ज्यादा वाला लेना पड़ेगा आपका, ये होगा सूर्य की दूरी। ठीक, वह ये आंसर लिया हुआ आंसर है ना, सूर्य की पृथ्वी की दूरी 149.6 मिलियन किलोमीटर्स, मतलब 146.6 मिलियन किलोमीटर पृथ्वी से, मतलब सूर्य से पृथ्वी की दूरी या पृथ्वी से सूर्य की दूरी है। क्लियर है, याद रहेगा। आगे बढ़े, आज पूरा ब्रह्मांड घूमेंगे इसमें। निम्नलिखित ग्रह युग्मों में से कौन बिना उपग्रह के है? ओके, आइए देखिए, शुक्र और मंगल का तो शुक्र का नहीं है, मंगल का है, लेकिन बुध और मंगल दोनों का है, बुध का नहीं है, मंगल का है। पृथ्वी और बृहस्पति, बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है। क्लियर है, बुध ग्रह और शुक्र ग्रह का कोई भी जो है आपका क्या नहीं है, उपग्रह नहीं है। क्लियर है, पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है बताओ कमेंट बॉक्स में। एकदम आसान सा पूछ दिए सर, बोल दोगे? ठीक, मैं ही बता देता हूँ, चंद्रमा जी हैं। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो देखो भाई, इसमें अपवाद है। आओ सबसे पहले सौर मंडल में लेके चलता हूं, आओ ले चलें तुम्हें सौर मंडल की ओर। ये दिख रहे हैं बुध महोदय, ठीक है, बुध महोदय दिख रहे हैं, मतलब बुध ग्रह दिख रहे हैं भाई, है ना। ये ग्रह है, ये सबसे करीब है, लेकिन ये सबसे गर्म नहीं है। क्यों? क्योंकि ये करीब होने की वजह से इसमें वायुमंडल नहीं है। याद रखिएगा साथियों, सबसे ज्यादा गर्म ग्रह कहेगा तो आपके ये महोदय दिख रहे हैं शुक्र, वीनस। कौन दिख रहे हैं? वीनस ग्रह जो है आपके सबसे गर्म ग्रह है। लेकिन अगर आंसर लेने वाला इसको लेगा तो वो गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? मैं बताया कि इसका अपना कोई भी वायुमंडल नहीं है और वायुमंडल की वजह से ये जो है ताप को अवशोषित नहीं कर पाता, तुरंत क्या कर देता है, सूर्य को रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब कि वापस चले जाती है यहाँ से जो भी गर्मी आने के पश्चात। तो ये ज्यादा गर्म नहीं है, लेकिन ये शुक्र ग्रह है, इसका अपना वायुमंडल है और ये सबसे ज्यादा गर्म ग्रह है। फिर यहाँ देख सकते हो आओ, ये हमारी रही पृथ्वी, कितनी प्यारी सी दिखाई दे रही है। फिर मंगल ग्रह देखो, इसका आपका दूर में दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद है आपके जुपिटर, है ना, यही जीवन संभव है बोलते हैं। शनि ग्रह, तो शनि ग्रह से तो मैक्सिमम लोग बच के चलते हैं, ठीक है। ये रहे यूरेनस और ये आपके आखिरी में आपका वरुण। ये जो है आपका सबसे देर में, अगर मैं यूरेनस बोल दिया हूँ तो क्षमा चाहूंगा, वहाँ नेपच्यून जो है वो सबसे देर में परिक्रमा करता है सूर्य की, ठीक है, सबसे ज्यादा दिन लगाता है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसी क्रम में जो है पूछ देता है सीधा, क्या पूछ देगा कि आपका सौरमंडल के ग्रह आपका बताइए क्रम से, या आपका बढ़ते हुए क्रम से बताइए तो सबसे बड़ा क्या दिख रहा है? बृहस्पति दिख रहा है, उसके बाद क्या है? शनि है, उसके बाद क्या है? अरुण है, फिर उसके बाद क्या है? तो आपका वरुण है, फिर उसके बाद क्या है? मंगल है। ऐसे इसके जो है क्रम याद रखने हैं। क्लियर? ठीक है, तो इसका क्रम आप लोगों को पूछेगा। सूर्य से इसका क्रम पूछ देगा कि सूर्य से आपका स्टार्ट से लेकर लास्ट तक के क्रम बताइए या आखिरी से आपका बाद का क्रम बताइए। तो ये एक बार जरूर याद कर लीजिएगा। याद करने के तथ्य मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। क्लियर? आगे बढ़े, आओ भाई प्रश्न महोदय के पास आए। कहाँ गए प्रश्न महोदय? तो कहा था मैं बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है। और इसका क्या बता रहा था? सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह क्या है आपका? शुक्र। कौन है? शुक्र है। ठीक है, कौन है? शुक्र महोदय है सबसे, अरे ठीक है, गर्म है इसी वजह से दो तीन बार ले लिए टाइम वहां लिखने के लिए। आगे बढ़े, आइए। इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? तो याद रखिएगा साथियों, इवनिंग स्टार जो है आपका शुक्र ग्रह को ही कहते हैं। क्लियर है? ठीक है, इवनिंग स्टार या मॉर्निंग स्टार दोनों को ही कहा जाता है आपका शुक्र ग्रह को। आगे बढ़े, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम कौन सा है? तो कौन सा है भाई? तो पृथ्वी का जुड़वा, जुड़वा भाई या आपका जुड़वा बहन <laughs> कहे जाने वाले ग्रह का नाम कौन सा है आपका? कहाँ गए? ये रहे महोदय आपके शुक्र महोदय। ठीक है, शुक्र महोदय ही क्या है आपके पृथ्वी के, ओहो कहाँ पहुंच गया मैं, ये है क्या? हाँ, पृथ्वी की जुड़वा बहन कौन है आपके? शुक्र ग्रह। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। अगला प्रश्न है हमारा साथियों, पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश समय लेता है। प्रकाश समय, प्रकाश वर्ष, याद रखना, प्रकाश, प्रकाश समय है ये, ठीक है। प्रकाश, अरे मैं क्यों बता दिया, आप लोग को आंसर देना है ना वाले क्वेश्चन का जो दिया हूँ। पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य में चला प्रकाश समय लेता है लगभग, लगभग बोल रहे हैं ना, यहाँ कहाँ गया लगभग, ये लगभग है तो आंसर ले सकते हैं आठ मिनट, लेकिन एक्चुअल डाटा है आपका एट मिनट उन्नीस सेकेंड। कितना? एट मिनट मतलब आठ मिनट नाइनटीन सेकेंड, <laughs> अरे एट मिनट नाइनटीन सेकेंड मतलब कि आठ मिनट उन्नीस सेकेंड समय लेता है, ठीक है। लेकिन सेकंड में पूछ दिया तो चार सौ निन्यानवे सेकेंड, मतलब कि क्या कह रहा है, पृथ्वी महोदय ऐसे हैं और सूर्य महोदय, हम इसे जो है मिटाल देते हैं एक बार पूरा, ठीक है। ये पृथ्वी है, ठीक, और यहाँ जो है हमारे सूर्य महोदय हैं, ठीक है। थोड़े अंधकार बन गए हैं क्योंकि मैं दिखाना चाहता था इस प्रकार। अब इसमें जो प्रकाश आ रही है, इसमें जो प्रकाश आ रही है साथियों, उसे पहुंचने में कितना समय लगता है? एट पॉइंट नाइनटीन सेकेंड, मतलब आठ मिनट उन्नीस सेकेंड। और इसे अगर पूछ दिया डाटा तो चार सौ निन्यानवे सेकेंड आंसर लिया है प्रश्न में विगत पूछे गए परीक्षाओं में, तो कोई दावा आपत्ति वाला सीन नहीं बनता है। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए।
निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? लगाओ आंसर साथियों, अभी बताया हूं थोड़ी देर पहले। तो कौन है सबसे समीप? सूर्य जो है एक ऐसा तारा है जो कि आपका पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है। क्लियर है? आगे बढ़े साथियों, आइए। पृथ्वी की परिक्रमण धुरी, ध्रुवीय धुरी याद रखना है, परिक्रमण धुरी या ध्रुवीय धुरी सदा झुकी होती है। ठीक है भाई, देख लेते हैं। तो दीर्घवृत्तीय धुरी से तेईस दशमलव नहीं, तेईस दशमलव शून्य डिग्री नहीं होता है। दीर्घवृत्तीय धुरी से तेईस दशमलव एक ये भी नहीं होता है। तो धुरी से चौबीस दशमलव पाँच पर यह भी नहीं होता है। दीर्घवृत्तीय दूरी से आपका तेईस दशमलव पाँच डिग्री पर ये झुका होता है। मतलब कि साथियों कि ये जो है आपका क्या कहना चाह रहा है, ध्रुवीय दूरी मतलब कि पृथ्वी जो है किस प्रकार से झुकी हुई है, इस प्रकार से तेईस आपके साढ़े तेईस डिग्री के अक्ष पे झुकी हुई है। क्लियर है इतना? ठीक है, तो ये प्रश्न याद होना अनिवार्य है। ध्रुवीय दूरी में कितना झुकी है, तो साढ़े तेईस डिग्री। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। अगला है, दिन रात जिस कारण से होता है, लगाओ भाई आंसर। भू परिक्रमण से होता है, भू परिभ्रमण से होता है, पृथ्वी के अक्ष में झुकाव, चंद्रमा के, में के परिक्रमण से होता है, ऐसा नहीं है। आंसर होगा इसका भू परिभ्रमण, मतलब कि पृथ्वी अपने अक्ष में घूमती है और सूर्य का प्रकाश उस पर पड़ता है, तो उसी लिए इसीलिए जो है आपका दिन और रात होता है। क्लियर है? ठीक, तो भू परिभ्रमण इसका आंसर होगा। दिन रात किस कारण होता है, किसकी वजह से होता है, तो भू परिभ्रमण याद रखना है। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। ये रहे हमारे सौर मंडल, तो सौर मंडल से इस प्रकार से याद रखना है क्रम। ठीक, मौसम परिवर्तन पृथ्वी की गति की किस विशिष्टता से होता है? ठीक है भाई, देख लेते हैं। सूर्य के चारों ओर परिक्रमण, ठीक है, मौसम परिवर्तन होता है, सही है भाई। सूर्य का प्रकाश पड़ेगा आपका, भूमध्य सागर में बताया था ना आपका मानसून हमारे भारत की ओर आता है, कहाँ से? दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र से आता है। ठीक है, तो मौसम परिवर्तित होगा, है ना, बारिश होगी, वर्षा होगा, फिर उस हिसाब से जो है वन वन बढ़ेंगे, मतलब आपका वृक्ष उगेंगे, वृक्ष उगेंगे, फिर उसके बाद आसपास का एटमॉस्फेयर अच्छा हो जाता है, मतलब बारिश के बाद ठंडी आती है ना, फिर ठंडी चले जाएगी, फिर उसके बाद गर्मी पड़ने लगेगी, सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ेगा, फिर उसके बाद गर्मी आ जाएगी। तो इस प्रकार से नॉर्मल वे पे याद रखना है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने से बिल्कुल सही है। धुरी पर साढ़े तेईस अंश का झुकाव, ये भी सही है। धुरी पर साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है, डिग्री झुकी हुई है, इसीलिए जो है याद रखना है साथियों, सूर्य का प्रकाश परफेक्टली हमारे पृथ्वी पर पड़ता है और मौसम में परिवर्तन होता है। ठीक है, थोड़ा इधर उधर होता तो मौसम कुछ और होता है ना। ठीक है, तो इस प्रकार से समझ सकते हैं ये।
ए और बी दोनों अपनी धुरी पर घूमना, अपनी धुरी पर घूमना नहीं है, ठीक है। ये सूर्य के चारों ओर परिक्रमा, अरे भाई किसी भी एटमॉस्फेयर मतलब नॉर्मल वे पे समझा जाए तो याद रखिएगा कि हमें जो है मौसम, अपना क्या बोल रहे हैं यहाँ पृथ्वी में मौसम, मौसम क्या होता है हमेशा बेईमान होता है, मतलब कि क्या है मौसम का पता कैसे चलता है, गर्मी आता है तो कैसे बोलो ओहो हालत खराब हो रही है, बारिश होएगा तो भाई रेनकोट पहन के घूमो, ठंडी लगेगा तो स्वेटर जैकेट्स पहनेंगे। तो वो सारी चीज़ें किस वजह से हो रही है, वो घूमने की वजह से सिर्फ नहीं हो रही है भैया, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है तो सूर्य इसमें एक कारक है, सूर्य की वजह से मौसम में परिवर्तन हो रहा है। धुरी पर साढ़े तेईस अंश झुका हुआ है, वो झुका हुआ है और उसी पोजीशन में घूम रहा है, इसी वजह से क्या है आपका, आपका सूर्य का प्रकाश एक परफेक्ट एरिया पे पड़ रहा है, तो इसी वजह से मौसम क्या होता है, परिवर्तित होते रहता है। ये कहना जा रहा है। अपनी धुरी पर घूमते रहेगा तो ऐसा नहीं है, सूर्य नहीं रहेगा घूमते रहेगा तो थोड़ी ना परिवर्तन हो जाएगा किसी प्रकार से, नहीं होगा। उसको किसी न किसी प्रकार की ताप की, उच्चावच की जरूरत होती है, इस वजह से जो है मौसम में जो है आपका परिवर्तन होता है। ईश्वर जो सृष्टि का रचयिता है वो इसीलिए जो है सब चीज को परफेक्ट डिजाइन किया है। क्लियर है? तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो ऊपर बताए गए ए बी का सम्मिलित प्रभाव, ठीक, क्लियर है, आगे बढ़े। आइए, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल। 22 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पृथ्वी दिवस। याद रखना है, 22 अप्रैल का डेट नहीं भूलना है। 22 अप्रैल को मनाया जाता है आपका क्या, विश्व पृथ्वी दिवस। और जुलाई चल रहा है तो जुलाई के सारे जितने भी दिवस है, जैसे कि 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, ठीक है, अभी विश्व बाघ दिवस मनाया गया 29 जुलाई को, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है ना याद होनी चाहिए, मतलब current affairs भी सारा चीज़ देखते रहो, ठीक है। उसके साथ स्पोर्ट्स से भी प्रश्न पूछे जाएंगे आप लोगों को, तो स्पोर्ट्स वाला सेगमेंट भी बेहतर तरीके से current affairs, जैसे कि आपका अभी आ, कौन, राफेल नडाल नहीं, राफेल नडाल नहीं, नोवाक जोकोविच, जोकोविच जो है अभी क्या विंबलडन जीता है, तो विंबलडन स्पर्धा के बारे में जाने कि विंबलडन जो है ग्रैंड स्लैम का पार्ट, तो सारा चीज कवर करना है ना इसमें, मतलब अच्छी चीजें जो बोल रहा हूं उसको कम से कम बिल्कुल अपनी निरंतरता में बिल्कुल संजोए रखें। current affairs भी बेहतर तरीके से पढ़ते रहें, क्लियर। मतलब रोज न्यूज़पेपर पढ़ना है नहीं हाँ वो अपने को, है ना, मतलब इसी प्रकार युद्ध स्तर पर तैयारी चलते रहनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ये डेट कभी भी आए, आइए देखें, थोड़ा बड़ा सा प्रश्न है लेकिन देखें समझे इसे। एक ग्रह के दिन का नाम और उसके अक्ष का झुकाव लगभग पृथ्वी के दिन मान और झुकाव के समतुल्य है, सही है। एक ग्रह ऐसा है बोल रहा है, प्रश्न पर पढ़ समझने, सबसे पहले प्रश्न को समझना है। एक ग्रह ऐसा है जिसका दिन का मान उसके अक्ष का झुकाव, दिन का मान और अक्ष का झुकाव लगभग कैसा, लगभग पृथ्वी के दिन का मतलब मान और आपका पृथ्वी के आपका झुकाव के समान है, तो वो कौन से है हमारे मंगल, मंगल ग्रह। आगे नहीं पढ़ता, ठीक है, बहुत सारे बच्चे बैचलर्स हैं, ठीक, आगे बढ़ते हैं साथियों, ठीक।
सबसे भारी ग्रह कौन सा है? तो सबसे भारी ग्रह और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है आपका? बृहस्पति। कौन है? बृहस्पति ग्रह। क्लियर? जहां भारी गर्म ये आता है तो दो बार पेन चलाना पड़ रहा है ना। ठीक, आओ आगे बढ़ते हैं साथी। किस ग्रह के चारों ओर वलय है? किस ग्रह के चारों चारों ओर जो है आपका रिंग, किसके किनारे है भाई? आओ ये देखो, देखो बड़ा और रिंग के बारे में देख लें। कहाँ गए नक्शे महोदय? ये रहे, सबको मिटाल देते हैं, मिटालने की जरूरत नहीं है। जिस प्रकार हमने विशेषता पढ़ी कि शुक्र ग्रह सबसे गर्म है, है ना, वैसे ही आपका शनि में क्या है? वलय है, रिंग है। क्लियर? आगे बढ़े, यहाँ भी दिख रहा है, बोलोगे तो सर भाई सबसे बड़ा रिंग इसमें है, ठीक है, ऑप्शन में नहीं होगा, ये होगा भी तो इसी को आंसर लेंगे। क्लियर? सबसे भारी कौन होगा भाई? जो सबसे बड़ा होगा। ठीक है, आगे बढ़े, आइए ये तो क्या होगा इसका आंसर आपका शनि। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये टाइटन सबसे बड़ा चंद्रमा या उपग्रह है। किस ग्रह का आपका बड़ा चंद्रमा या उपग्रह कौन सा है? टाइटन नाम का। तो क्या होगा साथियों आपका टाइटन नाम का जो उपग्रह है, चंद्रमा है बोल रहा है, उपग्रह है, वो है आपका शनि ग्रह का। किसका है? शनि ग्रह का, याद रखना है। आगे बढ़े, आइए साथियों, अगला प्रश्न है, सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो याद रखिएगा, आओ दिखा दूं मैं आपको, कहाँ गए महोदय, वापस चलते हैं। सबसे ठंडा ग्रह जो है ये दिखाई दे रहे हैं वरुण महोदय, जो कि सबसे दूर में है, पृथ्वी के दूर की वजह से नेपच्यून ग्रह या वरुण ग्रह क्या है आपका सबसे ठंडा ग्रह है। क्लियर? कहाँ गए? ये रहा। तो आपका कहाँ गए? नेपच्यून महोदय आपके सबसे ठंडे ग्रह है। क्लियर है? सबसे ठंडा ग्रह, सबसे बड़ा ग्रह, ये सारी चीजें याद होनी चाहिए। आगे बढ़े, मानव ने चंद्रमा चंद्रमा पर कदम पहले रखा, सबसे पहले कब रखा ये पूछना चाह रहा है। तो याद रखिएगा नील आर्मस्ट्रांग 1969 में जो है सबसे पहले चंद्रमा में आपका कदम रखे थे। क्लियर? आगे बढ़े, तो याद रखना है डेट से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए डेट रखा गया है। कब रखा? 1969 में। ठीक, अब चलो आप लोग के लिए एक टास्क है, भारत के कौन व्यक्ति हैं जो कि आपका चंद्रमा में सबसे पहले कदम रखे थे? क्लियर? आगे बढ़े, आइए। चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते। ठीक है भाई, चंद्रमा पर उनके कान काम करना बंद कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, वायुमंडल ना होने की वजह से आपका चंद्रमा में क्या है, ध्वनि का आपका विस्तार नहीं हो पाता और वहां सुनाई नहीं देता कुछ। ठीक है, बाकी चीज जो है आगे बढ़ते हैं, बाकी सब बकवास है, मतलब बाकी चीज नहीं आएगी आंसर, चंद्रमा में वायुमंडल नहीं है। आगे बढ़े, आइए।
बेमेल को चुनिए, बेमेल, अच्छा मतलब जो मेल नहीं कर रहा है उसको उसको चुनना है, ठीक है, यहाँ त्रुटि हो सकती है, ठीक। मंगल, बुध, चंद्रमा, पृथ्वी, ये सब ग्रह है और ये जो है आपका ग्रह नहीं है बल्कि उपग्रह है, पृथ्वी का है मून। क्लियर। चंद्रमा ये कहाँ से खुल गया भाई, आगे बढ़े। चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी है, तो साथियों यहाँ है प्रश्न हमारा, चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी है, ओके ठीक है, ये पृथ्वी है और ये चंद्रमा है, ये डिस्टेंस कितने का है ये पूछ रहे हैं, तो याद रखिएगा 364,000 किलोमीटर, ठीक है, तीन सौ चौसठ हजार किलोमीटर। आगे बढ़े, आइए, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने करने होगा ना, करने नहीं होगा, करने वाले शैल के छोटे छोटे टुकड़ों के समूह को क्या कहते हैं? मंगल और बृहस्पति के आसपास के, ओके ठीक है, देख लेते हैं। तो याद रखिएगा साथियों, इसे कहा जाता है क्षुद्र ग्रह। मंगल ग्रह और आपका कौन से बृहस्पति ग्रह के आसपास जो है छोटे छोटे जो है आपके क्या छोटे टुकड़े का समूह घूमते रहता है, शैलों के छोटे छोटे टुकड़ों का समूह घूमते रहता है, उसी को क्या कहते हैं आपका क्षुद्र क्षुद्र ग्रह, ठीक है। उल्का क्या है आपका आ, मतलब पत्थर है जो कि आपका किसके पृथ्वी के करीब आ रहा है, आता है, बताते नहीं, उल्का पिंड गिर जाएगा तो तबाह हो जाएगा, सिर्फ इतना ही समझना है अभी, अभी बेसिक सारी चीजें समझनी है। जैसे अपन मेंस में पढ़ेंगे उसको बेहतर तरीके से कवर करेंगे। लेकिन क्या उल्का पिंड और उल्का भाई भाई है, धूमकेतु क्या है, ये आग लगते हुए आएगा, मतलब आग दिखाई देगा इसमें, ठीक है। तो क्षुद्र ग्रह याद रखना है। क्लियर। क्या है आपके मंगल और बृहस्पति के पीछे मतलब आसपास घूमते रहते हैं। अगला प्रश्न है हमारा आपका उल्का क्या है, ओके ठीक है, तीव्र गति से चलता तारा, बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी, ये देखो आगे उल्का वाला प्रश्न देख लो क्या है, बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव्य का अंश, ये बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तारामंडल का भाग नहीं है आपका, पुच्छीहीन धूमकेतु भी नहीं है, धूमकेतु अलग होता है, धूमकेतु नहीं है। उल्का जो है ना आपका द्रव्य होता है जो कि बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी की ओर वायुमंडल में प्रविष्ट होता है। क्लियर। आगे बढ़े, अब इससे क्या होगा क्या नहीं होगा ये मत पूछना भाई, ठीक। <laughs> आगे बढ़ते हैं। शून्य अंश अक्षांश तहत शून्य अंश देशांतर, मतलब अक्षांश शून्य और शून्य अक्ष देशांतर, ठीक है, अवस्थित है। ये महासागर वाला प्रश्न आ गया है इसमें, कोई बात नहीं, देख लेते हैं ना, समझ लेते हैं इसको। शून्य अक्ष अक्षांश और शून्य अंश देशांतर, ये दोनों का अगर पॉइंट बोला जाए अवस्थित है कहाँ, तो आपका अटलांटिक महासागर इसका आंसर होगा। महासागर के बारे में डिटेल करेंगे लेकिन नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। आ गया है क्वेश्चन तो इसको कर लेते हैं, तो इस प्रकार से इसे समझा जा सकता है। आइए आगे बढ़ते हैं।
अच्छा, अक्षांशीय स्थिति और देशांतरीय स्थिति बताया था, पृथ्वी में जो है आपका काल्पनिक रेखाएं खींचे उसका प्रश्न है, आओ इसे भी समझ लेते हैं। तो ये दिख रहा है भाई पृथ्वी, ठीक, इसके बीच में क्या है, जीरो डिग्री इक्वेटर, आपका नब्बे अंश का जो है ऊपर रहता है आपका लाइंस, ये अक्षांशीय रेखा या लैटिट्यूड लाइंस, फिर ये है लॉन्गिट्यूड लाइंस, ठीक है। यहाँ ग्रीनविच के पास जीरो डिग्री आपका वन एट्टी डिग्री माने हैं, ठीक। तो आपका ये लाइंस कितनी है और ये लाइंस कितनी है ये भी याद होना चाहिए। तो बताया था पिछली कक्षाओं में या नहीं बताया हो तो याद रखिएगा कि 90 और 90 कितना हो जाएगा, 180, ठीक है। लेकिन आपका व्यापम में एक प्रश्न पूछा था 181, जो कि आंसर लिया है, क्योंकि 90 ऊपर है 90 नीचे है और जीरो डिग्री इक्वेटर को भी आपका एक लाइन मान के 180 लेता है। और इसकी कितनी है आपकी देशांतरी रेखाओं की, तो आपका 180 इधर और 180 उधर, मतलब कि 360 लाइन्स है, ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़े, आइए अगला प्रश्न है हमारा साथियों, निम्नलिखित समूहों में से किस एक के देशों में से भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा मतलब कि जीरो डिग्री इक्वेटर कहाँ कहाँ से घुसती है? अच्छा ठीक है, आओ देखें भाई। तो ब्राजील, जिम्बाब्वे मध्य से बोल रहे हैं क्या, एक देशों में से भू, भूमध्य रेखा गुजरती है, ओके, एक के देशों में से भूकंप, अच्छा ठीक है, चलो कोई बात नहीं, देख लेते हैं, समझ लेते हैं। अभी तो मैंने ये वाला पोर्शन आप लोग कराया नहीं है, लेकिन याद रखिएगा ये अपन क्लियर करते हैं, पहले याद कर लेंगे, उसके बाद कल वाले जो है हमारे वीडियो में इसे रिवाइज कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं लेना है, ठीक ठीक है। दरअसल ब्रह्मांड के क्वेश्चंस में इसे भी जो है आपका सम्मिलित कर लिया गया है अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति के तौर पे, ठीक है, देख लेते हैं। तो आपका होगा ब्राजील, जिम्बाब्वे और मलेशिया, ऐसे नहीं होगा ये, ठीक है, कोलंबिया, केनिया और इंडोनेशिया, ये दैट इज राइट आंसर जो है आपका तेरह देशों के से जो है आपका भूमध्य रेखा गुजरती है, तो इनमें से ये है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई है, लगभग नहीं होगा ना, ये लगभग हो गया, ठीक। तो क्या होगा भाई, ये रहेगा आपका भूमध्य रेखा की पृथ्वी की आपकी लंबाई, मतलब क्या बोलना चाह रहा है, ये है आपका पृथ्वी, ठीक है, ये हो गया आपका इधर से गई और ऐसे ही इसको उल्टा बना देता हूँ, ट्रांस हो गया, ये इधर हो गया, तो ये दोनों की लंबाई कितनी है आपका, लगभग चालीस हजार किलोमीटर। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। मोना लोआ, मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, संयुक्त राज्य अमेरिका का एक ज्वालामुखी है। ये ज्वालामुखी से प्रश्न है, तो हवाई का जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ठीक है, मोना लोआ याद रखना है, ठीक, कई बार प्रश्न में सात आठ बार पूछ दिया इसको। निम्नलिखित ज्वालामुखियों में किसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है?
तो याद रखना है साथियों यहाँ के प्रकाश स्तंभ भूमध्य सागर का। अब क्यों कहेगा भाई, एक ऐसा प्रश्न पूछने का नजरिया यह है कि एक ऐसा ज्वालामुखी है जो कि सक्रिय है और भूमध्य सागर, भूमध्य रेखा के समय के आपके एरिया में दिखाई देता है, तो वो है आपका स्ट्राम्बोली। क्या याद रखना है, स्ट्राम्बोली जो कि आपका हमेशा सक्रिय रहता है और आपका भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है। ठीक है, भूमध्य सागर का याद रखना है, भूमध्य सागर का ये क्या कहलाता है आपका प्रकाश स्तंभ। क्लियर, आगे बढ़े आइए। अगला है हमारा भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है। ठीक है, देख लेते हैं भाई, B S L, A B L, R S L, P S L. P S L primary, secondary और एल का फुल फॉर्म आप लोग बताओगे। लव ऑफ बता दे रहा हूँ, लव ऑफ लास्ट में एक वर्ड है उसको आप लोग को बताना है। और भूकंप से संबंधित जितने भी की भूकंप मापक यंत्र है इसको भी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि भूकंप किससे मापा जाता है। ठीक है, तो इससे जो आपका पी एस एल तरंगे निकलती है। आगे बढ़े आइए, रिंग ऑफ फायर संबंधित है, तो आइए देखें भाई, रिंग ऑफ फायर जो है संबंधित है, इसका तात्पर्य है साथियों भूकंप से, ज्वालामुखी से, प्रशांत महासागर से, तो ये तीनों को कहा जाता है आपका रिंग ऑफ फायर। ठीक है, जंगल को नहीं कहा जाता, तो वन टू थ्री आंसर होगा इसका, रिंग ऑफ फायर कहा जाता है इन्हें। क्लियर, आगे बढ़े आइए। हो तो गया भाई, रिंग ऑफ फायर किसे कहा जाता है, भूकंप, भूकंप से, भूकंप से संबंधित है रिंग ऑफ फायर। ठीक है, ज्वालामुखी से संबंधित है, प्रशांत महासागर से संबंधित है। तो इतना जो है हम लोगों का आज का सेशन कंप्लीट होता है। इतने क्वेश्चंस को हमें बेहतर तरीके से याद रखने हैं, यहाँ से आप लोग को प्रश्न देखने को मिलेंगे और इनके तथ्य से भी प्रश्न जो है हम देख सकेंगे आगे में आने वाली परीक्षाओं में। इसी के साथ साथियों इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।